नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम Babloo वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे यहाँ पर BA 1st semester वालों के लिए शिक्षा शास्त्र मतलब एजुकेशन का यहाँ पर एमसीक्यू क्वेश्चन लेके आया हूँ। 100% क्वेश्चन आपके यहीं से देखने को मिलने वाले हैं। और कितने भागों में डिवाइड हो गए, दो भागों में डिवाइड हमारा रहने वाला है, ठीक है। पार्ट वन में आपको एक घंटे का मिलेगा, पार्ट टू में आपको एक घंटे की मिलेगी एमसीक्यू के क्वेश्चनों की एक प्रकार से वीडियो देखने को मिलने वाली है। पार्ट वन पार्ट टू जो आपको क्या होगा 100% स्कोर करने वाला है। क्या 100% स्कोर करने वाला है। अगर आप सिर्फ देख लोगे तो आपको सारे के सारे याद हो जाएंगे, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने क्वेश्चनों की ओर। फर्स्ट यूनिट फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से हो जाता है। बिल्कुल फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, फर्स्ट यूनिट आपके सामने, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर देखिएगा। कह रहा है वस्तुनिष्ठ प्रश्न एवं अति लघु प्रश्न की बात यहाँ पर करते हैं। Object type question questions and very short answer type question, ठीक है। तो बात करते हैं इनकी, तो प्रत्येक प्रश्न के उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से सही विकल्प आपको चुनना है। फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है आपका, दे रखा है परा एवं अपरा विधा संबंधित है किससे, वैदिक काल से, मुस्लिम काल से, बौद्धिक काल से या फिर हो जाता है आधुनिक काल से। तो परा और अपरा जो हो जाते हैं वो किससे हो जाएंगे भाई, ये हो जाएंगे वैदिक काल से संबंधित अपने हो जाएंगे। किससे, वैदिक काल। सबसे पहले क्या था, वैदिक काल, तो वैदिक काल यहां पर हमने लगा दिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ रखा है सा विधा का विमुक्त यह कथन है। सा विधा या विमुक्त ये कथन किसका है आपको बताना है। गांधी जी का, स्वामी विवेकानंद का, शंकराचार्य का या फिर स्वामी दयानंद सरस्वती जी का। कैसे याद करेंगे, सा विधा या विमुक्त यह कथन है किसका, तो यहां पर सा देख रहे हो ना, इससे कैसा पढ़ोगे आप, आप पढ़ोगे शाह। क्या पढ़ोगे, शाह। और आप इस सा को किस प्रकार से पढ़ोगे, तो इस प्रकार से भी कहोगे शाह है, ये भी शाह, तो ये भी शाह है और ये भी शाह है, तो दोनों क्या जाएंगे राइट। तो इस प्रकार से ऑप्शन नंबर सी की ओर हम चले जाएंगे, ठीक है। याद रहेगा आपके लिए बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। शिक्षा एक द्विमुखी प्रक्रिया है, यह सबसे पहले किसने कहा था आपको बताना है। जो शिक्षा है वो एक द्विमुखी प्रक्रिया है, यह सबसे पहले किसने कहा था, रॉस ने, जॉन जॉन ड्यूबी ने, एडम ने या फिर टीपीएन ने। तो शिक्षा एक क्या है, द्विमुखी प्रक्रिया है, मतलब दो मुख है, एक मुख इधर है एक मुख इधर है, ठीक है। याद करने की ट्रिक है बस, दो मुख इधर है, एक मुख इधर है, एक मुख इधर है। तो आप एक मुख होगा तो, तो आप कहोगे सिंपल है, ठीक है। अगर दो मुख होंगे किसी के तो आप कहोगे भाई एक तो एटम है, तो ये कोई ना कोई एटम है, क्या है ये तो कोई ना कोई भी एटम है। जब एटम लगेगा आपको, जब दो मुख होंगे, एक मुख होगा तो एटम नहीं कहोगे, कहोगे साधारण है भी ये तो, है ना। तो द्विमुखी यहां देखने को मिले, आप क्या लगा देना है अभी, एटम लगा देना है। क्या लगा देना है, एटम, मतलब एटम, तो राइट हो जाएगा और याद भी हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। शिक्षा नैतिक चरित्र का उत्तम विकास है, यह कथन किसका है, यह कथन किसका हो जाएगा। यहां देखा है शिक्षा नैतिक चरित्र का उत्तम विकास है, यह कथन किसका है, रॉस का, हर्बर्ट का, रस्क का या फिर प्लेटो का। तो राइट आंसर क्या होगा भाई, ये हो जाएगा हर्बर्ट का। क्या हो जाएगा, हर्बर्ट का हो जाएगा, ठीक है।
हर्बर्ट कैसे याद करेंगे? यहाँ पर देखा है नैतिक चरित्र, यहाँ पर चरित्र की बात करता है, किसी का चरित्र कैसा होता है ना, और यहाँ देखा है हर बर्ट, हर बर्ट मतलब हर शब्द, उसके हर वर्ड कह सकते हैं या हर शब्द कह सकते हैं। अगर किसी के व्यक्ति का आप शब्द सुन लोगे कि किस प्रकार से बोल रहा है तो आप उसके चरित्र का क्या है ज्ञान कर सकते हो। तो इस प्रकार से याद हो जाएगा भाई कि चरित्र और हर वर्ड, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ देखा है कि वैदिक कालीन शिक्षा के में गुरु शिष्य संबंध थे। जब वैदिक काल था, फर्स्ट नंबर जो वैदिक काल आया था उसमें दे रखा है जब शिक्षा उसकी मतलब वैदिक काल की जो शिक्षा थी उसमें गुरु और शिष्य के बीच संबंध क्या था? पिता पुत्रत्व का, स्वामी व सेवक जैसे, और नेता और नाई जैसे, इनमें से कोई नहीं। तो उस टाइम क्या था? गुरु होता था पिता और शिष्य होते थे पुत्रत्व। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा, पिता और पुत्रत्व का संबंध था। आगे देखते हैं, अपरा विधा से तात्पर्य है आध्यात्मिक विषय, लौकिक विषय, वैज्ञानिक विषय या फिर सामाजिक विषय। तो आपको पता है जो अपरा किससे है, अभी हमने देखा था अप और अपरा देखा था ना, परा और अपरा देखा था, परा और अपरा देखा था किससे थे? वैदिक काल से। वैदिक काल के बाद कौन आएगा? लौकिक काल। तो यहाँ पर रखा है अपरा विधा से तात्पर्य है, कौन सा हो जाएगा? लौकिक विषय से संबंधित हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि बात क्या आया था, सबसे पहले कौन आता है? वैदिक काल, उसके बाद लौकिक काल, उसके बाद संस्कृत, उसके बाद पाली, उसके बाद प्रकृति, उसके बाद अपभ्रंश, उसके बाद अवहट्ठ, उसके बाद क्या आई थी हमारे हिंदी का विकास हुआ था, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा वैदिक काल के बाद क्या आएगा? लौकिक। तो लौकिक यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट की बात करते हैं, उपनयन संस्कार में किस मंत्र का उच्चारण होता है? जो उपनयन संस्कार होते हैं उनमें किस मंत्र का उच्चारण होता है आपको बताना है। ओम मंत्र, गणेश मंत्र, गायत्री मंत्र, बौद्ध मंत्र। तो सभी को पता है इसमें क्या होता है भाई, गायत्री मंत्र का उच्चारण होता है उपनयन संस्कार के अंतर्गत। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, किसने कहा नी समाज व्यक्ति कोरी कल्पना है? जो नी समाज व्यक्ति है वह क्या है? एक कोरी कल्पना है। रिमोंट ने या फिर प्लेटो ने, रॉस ने या फिर पीटी नन ने। तो ये किसने कहा था आपको बताना है, किसने कहा था? फटाफट देखिएगा इसका आंसर क्या होगा भाई। बिल्कुल सही, सभी का आंसर आ चुका है अब तक, ठीक है। तो रेमोंट आपने सोच लिया होगा माइंड में, है ना, बिल्कुल सही। तो नी समाज व्यक्ति कोरी कल्पना है, किसकी? रेमोंट की है भाई, रेमोंट की। अब नी समाज कोरी कल्पना है, कैसे पता चलेगी कि नी समाज है वो कोरी ही है या फिर कैसी है, काली है, है ना। तो कैसे पता चलेगी? रिमांड भाई, उसे रिमांड पे ले लो, किसी ना किसी व्यक्ति के उस समाज को रिमांड पे ले लो, दह लाठी दह बंजे बजाओ भाई, उसकी कोरी कल्पना है या फिर खराब कल्पना है पता चल जाएगी, है ना। तो याद रहेगा कि नी समाज व्यक्ति की कोरी कल्पना है, किसकी है? रिमांड जी की है। रिमांड पे तो लेके देखो पता चल जाएगी कोरी है या फिर काली है। आगे देखते हैं, शिक्षा जन्म से प्रारंभ होती है और मां सर्वोत्तम सेविका है, यह कथन किसका है? शिक्षा जन्म से प्रारंभ होती है और मां सर्वोत्तम सेविका है, यह कथन किसका है? रूसो का, प्लेटो का, जॉन ड्यूबी का या फिर एडम्स का। कैसे याद करोगे भाई, ये किसका है? ये हो जाता है रूसो का। किसका? रूसो का हो जाता है। याद कैसे करें? शिक्षा जन्म से आरंभ होती है, सही बात है। माँ सर्वोत्तम सेविका है, तो इसलिए माँ से क्या मत करो भाई, माँ से रूठो मत। क्या? माँ से रूठो मत, तो रूठो मतलब रूसो, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। बिल्कुल आराम से हमने याद कर लिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, किसने कहा है कि विवेक के अभाव में ज्ञान निरर्थक है? मतलब अगर आपके अंदर खुशी है, बहुत ही खुश हो आप, और आपको ज्ञान दिया जाएगा तो आपके पल्ले ज्ञान नहीं पड़ेगा। वो बात की जा रही है कि किसने कहा है कि विवेक के अभाव में ज्ञान निरर्थक है? देखो, दयानंद सरस्वती ने, विवेकानंद ने, राधा डॉक्टर राधा कृष्ण राधा कृष्णन ने, या फिर महात्मा गांधी ने। तो कौन कहेंगे भाई? विवेकानंद में कौन रहते हैं भाई? राधा कृष्ण रहते हैं। कौन? कृष्ण जी रहते हैं। उन्हें क्या है ना, उन्हें ज्ञान का भाव ही नहीं है ना, उन्हें क्या मतलब ज्ञान से? बिल्कुल सही। तो राधा और कृष्ण को ज्ञान से कोई मतलब नहीं है, अपने काम से मतलब, ठीक है। तो याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन रखा, यह किसने कहा है कि शिक्षा का कार्य मनुष्य के शरीर और आत्मा को वह पूर्णता प्रदान कराता है जिसके की वह योग्य है। तो इसको देखिएगा, इसका आंसर क्या होगा? पहला देखा है महात्मा गांधी, प्लेटो, अरस्तु और मैकाइव। तो राइट आंसर अपना क्या होगा? शिक्षा का कार्य मनुष्य के शरीर और आत्मा की आत्मा को वह पूर्णता प्रदान करता है जिसके की वह योग्य है। किसने कहा है भाई? ये कहा अपने महात्मा गांधी जी ने। नहीं, किसने? महात्मा गांधी। कैसे याद करेंगे? यहाँ पर है महात्मा और यहाँ देखो आत्मा। क्या? महात्मा आत्मा, महात्मा आत्मा, महात्मा आत्मा, बिल्कुल यहाँ पर रिलेशन मिलेगा, आराम से आप एग्जाम में टिक लगा दोगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ रखा है शिक्षा मनुष्य का निर्माण करती है, यह कथन किसका है? जॉन जॉन डीवी का, या फिर हो जाता है टेस्टालॉजी का, काउथर्न का, या फिर ओबा ओटावे का, ठीक है, ओटावे का। राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है भाई? आंसर दीजिएगा। बिल्कुल कह रहा है कि शिक्षा मनुष्य का निर्माण करती है। भाई क्या कर रही है भाई? निर्माण कर रही है। और इसका इसका जो आंसर हो जाएगा, ये कथन किसका है भाई? ये काउथर्न का है। क्या होता है? काउथर्न का। अब कोई बिल्डिंग बननी, आप क्या करोगे भाई? काऊ बन के तैयार होगी ये। क्या कहोगे? काऊ बन के तैयार होगी, मतलब काऊ काऊ बन के तैयार होगी भाई ये। क्या चीज भाई? इसका निर्माण कौ बन के तैयार होगा, है ना, इसका निर्माण कौ होगा, कौ, और यहाँ पर देखो कौ, और यहाँ पर निर्माण। बिल्कुल आपको याद रहेगा, शिक्षा मनुष्य का निर्माण करती है, यह कथन किसका है? काउथर्न का हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, शिक्षा का कार्य असहाय प्राणी के विकास में सहायता पहुंचाता है जिसके कि वह खुशी, नैतिक कुशलता, कुशल और कुशल मानव बन सके। यह कथन किसका है? पेस्टोलॉजी का, जॉन डीवी का, महात्मा गांधी का, काउथर्न का। राइट आंसर अपना क्या होगा यहां पर आपको बताना है। बिल्कुल सही। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जॉन डीवी जी। कौन? जॉन डीवी जी। शिक्षा का कार्य असहाय प्राणी के विकास, विकास की बात कर रहा है, सहायता पहुंचाना, उसमें खुशी रखना, नैतिक रखना और कुशल मानव बनाना। मतलब कुशल, क्या कर रहा है भाई? कुशल क्यों बनाना है मानव के लिए? क्योंकि भाई अपने भाई बीबी को पाल सके ना, किसको पाल सके भाई? बीबी को पाल सके। और बीबी और डीबी है ना, बीबी डीबी बिल्कुल याद रहेगा आपके लिए कि विकास, खुशी, नैतिक, कुशल बन जाए और अपने घर वालों को पाल सके। तो राइट आंसर क्या होगा? जॉन डीबी का। क्या? जॉन डीबी का ये कथन हो जाएगा और आपको याद भी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना है। कह रहा है कौन सा शिक्षा शिक्षा शास्त्री शिक्षा के व्यक्तित्व, शिक्षा के सॉरी शिक्षा के व्यक्तिक उद्देश्य का समर्थक है? कह रहा है कौन सा शिक्षा शास्त्री शिक्षा के व्यक्तिगत सॉरी व्यक्तिक व्यक्तिक उद्देश्य का समर्थक है? तो वो कौन हो जाएगा? जॉन ड्यूवी और टीपी नन, रूसो या फिर कॉर्मेनियम। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल इसका आंसर जी बहुत ही अच्छा, बिल्कुल सभी का आंसर राइट आते हुए ऑप्शन नंबर बी। सोच लिया होगा ना मन में आपने, बिल्कुल सही। तो कौन सा हो जाएगा? टीपी नन हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? टीपी नन हो जाएगा। कह रहा है कौन सा शिक्षार्थी शिक्षा के व्यक्त वैयक्तिक वैयक्तिक उद्देश्य का समर्थक है? तो वो क्या है? टी टी बी सॉरी क्या है? टीपी नन है, मतलब नन मतलब बिल्कुल खत्म है ना, कोई मतलब नहीं। क्या है? व्यक्तिक है, व्यक्तिक उद्देश्य का समर्थक है। तो वो क्या है? टीपी नन। अरे उद्देश्य का समर्थक है, बस दे रखा है कि समर्थक है अब ये है ना, मगर है कुछ नहीं है ना, है कुछ नहीं, नन है भाई, ये तो ये तो क्या है? नन है, बिल्कुल खाली है, समर्थक कुछ नहीं है, बस दे रखा है कि हाँ ये समर्थक है, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रहेगा कि उद्देश्य का समर्थक है, तो यहाँ पर नन, अरे कौन समर्थक है, कौन कह रहा है ये समर्थक है, ये तो कुछ नहीं है, खाली है, नन है, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रहेगा। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। प्रौढ़ शिक्षा किस प्रकार की शिक्षा है? औपचारिक, अनौपचारिक, अनौपचारिक, सॉरी निरौपचारिक, अनौपचारिक, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर अपना क्या होगा? बिल्कुल, तो प्रौढ़ शिक्षा किस प्रकार की शिक्षा है? तो ये हो जाती है निरौपचारिक। क्या हो जाएगी? निरौपचारिक शिक्षा है, ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। याद रखा है पूर्ण जीवन के उद्देश्य का प्रतिपादन किसने किया? पूर्ण जीवन के उद्देश्य का प्रतिपादन किसने कहा था? जॉन ड्यूवी ने, कॉमेनियस ने, हर्बर्ट स्पेंसर ने या फिर प्लेटो ने? तो राइट आंसर अपना भाई क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, तो इसका जो आंसर हो जाएगा हर्बर्ट स्पेंसर हो जाएगा, हर्बर्ट स्पेंसर हो जाएगा। पूर्ण जीवन, देखो पूर्ण जीवन की बात कर रहा है, हर बर्ड की बात कर रहा है, मतलब पूरा जीवन, और यहाँ पर हर्बर्ट स्पेंसर मतलब हर बर्ड के पूरे जीवन के उसके बर्ड जितने बोले हैं उनसे क्या किया है भाई? प्रतिपादन किया है, उद्देश्य का प्रतिपादन किया है। तो इस प्रकार से याद कर सकते हैं कि पूर्ण जीवन और यहाँ पर हर बर्ड की बात कर रहा है, पूर्ण मतलब सभी और हर मतलब सभी, है ना। तो बिल्कुल, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। इस प्रकार से आराम से हमने बना लिया। आगे बढ़ते हैं, रखा है व्यापक रूप से शिक्षा का अर्थ बताइए। व्यापक रूप से, व्यापक रूप में शिक्षा का अर्थ आपको बताना है। रखा है व्यापक रूप में शिक्षा आजीवन चलने वाली प्रक्रिया है।
बिल्कुल सही कह रहा है। व्यापक रूप में शिक्षा का अर्थ क्या होता है? तो व्यापक रूप में शिक्षा आजीवन चलने वाली प्रक्रिया है। बिल्कुल सही बात है ना, बिल्कुल सही बात है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है, प्रशिक्षण का अर्थ बताइए। प्रशिक्षण का अर्थ क्या होता है? प्रशिक्षण में कौशल, धैर्य, सुविधा को प्राप्त करने के लिए अभ्यास कराया जाता है। बिल्कुल सही बात है। प्रशिक्षण क्या है? किसी को कौशल करना, धैर्य और सुविधा को प्राप्त कराने के लिए उसमें अभ्यास मतलब उसकी ट्रेनिंग देना है ना। आगे बढ़ते फिर देखा है शिक्षा एक द्विमुखी प्रक्रिया है, स्पष्ट करें। शिक्षा जो है वो एक द्विमुखी प्रक्रिया है, स्पष्ट करो। देखा है एडम ने शिक्षा को, है ना, हमने देखा द्विमुखी कौन है, एडम, एडम जी हैं, तो ये तो हमें याद हो गया। एडम ने शिक्षा को द्विमुखी प्रक्रिया बताया है। एडम ने शिक्षा के दो मुख्य शिक्षक, दो मुख्य सॉरी शिक्षक और शिक्षार्थी बताए हैं। बिल्कुल सही है। शिक्षा के दो होते हैं, एक शिक्षा ग्रहण करता है और एक शिक्षा देता है। तो शिक्षक देना वाला कौन सा है? शिक्षक, और ग्रहण करने वाला कौन सा देगा? शिक्षार्थी। बिल्कुल सही है, ठीक है। दो मुख्य हो जाते हैं, शिक्षक और शिक्षार्थी बताए हैं, बिल्कुल सही बात। आगे बढ़ते हैं, शिक्षा की निम्न परिभाषा दीजिए, किसने दी, सॉरी शिक्षा की निम्न परिभाषा किसने दी? शिक्षा से हमें अभिप्राय बालक के शरीर, मन, आत्मा में निहित सर्वोत्तम गुणों की प्रकटीकरण प्रकटीकरण से है। तो ये जो कहा है, कहावत है, सॉरी ये जो उद्देश्य, सॉरी ये जो परिभाषा है वो किसने दी है, ठीक है। तो हमने देखा था जहां आत्मा देखने को मिले, जहां आत्मा को देखने को मिले वहां क्या लगा देना है, महात्मा लगा देना है ना। वहां क्या लगा देना है भाई, महात्मा लगा देना है, आत्मा महात्मा। आगे देखते हैं, शिक्षा वयस्क जीवन के लिए तैयारी है, किसने कहा? शिक्षा जो है वो वयस्क जीवन के लिए तैयारी है, ये किसने कहा था? ये कहा था मिल्टन ने। किसने कहा था भाई? मिल्टन ने कहा था। शिक्षा वयस्क जीवन के लिए तैयारी है, बिल्कुल जो हमारा वयस्क जीवन अगले आएगा उसके लिए तैयारी है, ये किसने कहा था? मिल्टन ने कहा था भाई, बिल्कुल सही बात है। आप क्या करो, शिक्षा में शिक्षा ग्रहण करो, अगले जीवन में क्या होगी, महत्वपूर्ण होगी, आपकी नौकरी लगेगी, है ना। वयस्क जब हो जाओगे आप तो आप कोई बिजनेस कर लोगे या अपना कोई शोरूम खोलोगे ना, उसमें क्या शिक्षा दोगे आप या पढ़ाओगे, तो क्या हो जाएगा, मिल्टन, मतलब क्या हो जाएगा, मिल्टन, याद रहना, कर लेना, ठीक है। मिल्टन की मिलोटन हम क्या कमाएंगे, पैसा कमाएंगे अगले चल के ना, मिलोटन मतलब मिल्टन है तो टनों सा पैसा कमाएंगे। इस प्रकार से याद करना कि जैसे हम वयस्क होंगे तो हमारे जीवन में शिक्षा की तैयारी होगी वो क्या होगी, बहुत महत्वपूर्ण होगी और हम क्या कमाएंगे, मिलोटन पैसा कमाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिर देखा है शिक्षा के व्यवस्थित शिक्षा के व्यवसायिक उद्देश्य को किन अन्य नामों से पुकारा जाता है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा देख लेते हैं। शिक्षा के व्यवसायिक उद्देश्य को किन अन्य नामों से पुकारा जाता है? तो व्यवसायिक उद्देश्य को आ, क्या कहते हैं, जीवों को जीविकोपार्जन कहते हैं, ठीक है, ब्लू जैकेट उद्देश्य कहते हैं और व्हाइट कॉलर उद्देश्य भी कहते हैं, आदि नामों से पुकारा जाता है, ठीक है। अजीब नाम दे रखे हैं, कोई बात नहीं। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ देखिएगा जनजात्रिक, सॉरी यार मैं भी क्या पढ़ रहा हूँ, है ना, चश्मा साला कर क्या रहा है अभी आज, कोई बात नहीं। जनतांत्रिक देश, जनतांत्रिक ध्यान रखना, जनतांत्रिक देश में शिक्षा के दो उद्देश्य बताएं। जनतांत्रिक देश में शिक्षा के दो उद्देश्य बताना है, कौन कौन से होते हैं। पहला देखो यहाँ पर नेतृत्व विकास का उद्देश्य, क्या नेतृत्व विकास का उद्देश्य, फिर देखा है नागरिकता के विकास का उद्देश्य। बिल्कुल सही, जो नेतृत्व मतलब नेता का जो नेतृत्व होता है, ठीक है, नेतृत्व आपका नेतृत्व कितना है, कैसा है, जनता का नेतृत्व कैसा है, उसके बारे में हो जाएगा, नागरिकता के विकास के बारे में हो जाएगा। ये बहुत सारे हम बना बना के लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखा है शिक्षा के व्यक्तिक, शिक्षा के व्यक्तिक विकास के समर्थन कौन कौन से हैं। तो व्यक्तिक विकास के समर्थक कौन कौन से हैं, तो बहुत आराम से लिख सकते हो कि नन हो जाएंगे, और फ्रोबेल हैं, रूसो हैं, ठीक है, और अपने सोफिस्ट जी हो जाते हैं। तो दो तीन याद कर लीजिएगा, बस आपके लिए बहुत हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट रखा है तुम्हारा शिक्षा के व्यक्तित्व व्यक्तिक शिक्षा के व्यक्तिक विकास का अतिवादी, क्या अतिवादी रूप क्या था, क्या यार एक्सट्रम, ठीक है, अतिवादी रूप क्या था आपको बताना है। देखिएगा यहाँ पर व्यक्ति व्यक्तिक विकास के आदिवादी के रूप, अतिवादी के रूप में एक उद्देश्य का अर्थ इसके समर्थक आत्म भविष्यति की आत्म विभक्ति, विभक्ति है ना, बिल्कुल सही, आत्मा विभक्ति बा आत्मा निभुक्ति मानते हैं। तो ये अजीब सी दे रखी है ना इसको, चलो इसको छोड़ो, है ना, इसको छोड़ो, ये आपके क्वेश्चन में मतलब एमसीक्यू में नहीं बनने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, रखा है नी समाज व्यक्ति कोरी कल्पना है, यह कथना किस समाज शास्त्री का है। तो हमने देखा था ना नी समाज कोरी, अरे कोरी है या गोरी है, ये तो भाई रिमांड में लेने को पता चलेगा ना, तो रिमांड जी हो जाएंगे यहाँ पर बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं यूनिट नंबर सेकंड, भाई यूनिट नंबर सेकंड स्टार्ट हो जाता है भाई, धुआं खेड़ो फटाफट। देखा यह कथन किस शिक्षाविद का है कि शिक्षा का सर्वश्रेष्ठ उद्देश्य व कार्य मानव प्रकृति व चरित्र को प्रशिक्षित करना है। यह कथन किसका हो जाएगा आपको बताना है, प्लेटो, महात्मा गांधी, अपना हो जाता टीपी नन या फिर पेस्टालॉजी। तो यहाँ पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट खेलो, बिल्कुल सही भाई, किसका हो जाएगा, प्लेटो जी का हो जाएगा, प्लेटो जी का। कैसे याद करेंगे भाई, शिक्षा का सर्वश्रेष्ठ उद्देश्य व कार्य मानव प्रकृति व चरित्र को प्रशिक्षित करना है, ठीक है। मानव प्रकृति की बात हो रही है, देखो यहाँ प्रकृति की बात हो रही है, मानव का प्रकृति कैसी है, चरित्र कैसा है, ठीक है, उसको करना है। तो किसका है, प्लेटो को है, किसका, प्लेटो का है। इसे याद कर लीजिएगा, ट्रिक मैंने नहीं बनाई इसकी, ठीक है, कोई बात नहीं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एक क्वेश्चन आपके लिए, शिक्षा का कार्य समाज के सांस्कृतिक मूल्य व व्यवहारिक के प्रतिमानों को अपने तरुण व कार्यशील उद्देश्यों को प्रदान करना है, यह कथन किसका हो जाता है। एक बार दोबारा पढ़ेंगे, शिक्षा का कार्य समाज के सांस्कृतिक मूल्य व व्यवहार के प्रतिमानों को अपने तरुण का अपने तरुण तरुण का कार्यशील उद्देश्यों को प्रदान करना है, यह कथन किसका है। बी डी भाटिया, हर्बर्ट, ओवाटे ओटावे या फिर मैकाइव। तो राइट आंसर अपना क्या रहने वाला है।
बिल्कुल जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ओटाबे। क्या हो जाएगा? ओटाबे हो जाएगा। तो आप कैसे याद करेंगे? सांस्कृतिक मूल्यों व व्यवहार प्रतिमानों, सांस्कृतिक मूल्यों, जहां मूल्य आप देखेंगे ना तो ये समझ लेना, मूल्य मतलब क्या होता है? पैसा। और पैसा क्या करते हैं भाई? हम खर्च कर देते हैं, मतलब उठा देते हैं, है ना, क्या करते हैं? उठा देते हैं। तो देखो ओटाबे मतलब उठाबे, पैसा क्या करता है? उठा देता है आदमी, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रहेगा ओटाबे। मूल्य देखें ओटाबे लगा देना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं next question, question number third देखा है, जिस प्रकार जैविक जीवन में, जिस प्रकार जैविक जीवन में, जैविक जीवन के लिए भोजन व प्रजनन की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार सामाजिक जीवन में के लिए शिक्षा की आवश्यकता होती है। उपयुक्त कथन किस शास्त्री जी का है? आपको बताना है, शिक्षा शास्त्री का है, ठीक है। तो देखिएगा डॉक्टर राधा कृष्ण का, जॉन ड्यूवी का, ओटाबे का, प्लेटो का। कह रहा है जिस प्रकार जैविक जीवन के लिए भोजन व प्रजनन की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार सामाजिक जीवन के लिए शिक्षा की आवश्यकता होती है। उपयुक्त कथन किस शिक्षा शास्त्री का है? तो ये जो हो जाता है वो कौन हो जाएंगे भाई? बिल्कुल राइट आंसर आ चुका है भाई, कौन हो जाएंगे? जॉन ड्यूवी जी हो जाएंगे। कौन? जॉन ड्यूवी जी हो जाते हैं। कैसे याद करेंगे? जिस प्रकार जैविक जीवन के लिए भोजन तथा प्रजनन की आवश्यकता है, उसी प्रकार सामाजिक जीवन के शिक्षा की आवश्यकता है, ठीक है। मतलब यहाँ आवश्यकता की बात कर रहा है, क्या कर रहा है? आवश्यकता की बात कर रहा है, किसी चीज की आवश्यकता। और यहाँ पर जॉन ड्यूबी है ना, जॉन ड्यूबी, तो यहाँ पर हमने क्या देखा था? बीबी क्या था ना, क्या क्या था? बीबी। तो बीबी का आवश्यकता देख लेना, इस प्रकार से लगा देना जॉन और बीबी, बातें की है ना, कहते हैं जॉन बीबी और आवश्यकता, ठीक है। तो इस प्रकार से लगा देना आराम से, बस ट्रिक बन जाती है, ट्रिक बनाओ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ट्रिक से क्या है, आराम से एग्जाम्स में सॉल्व हो जाएंगे क्वेश्चन। बात करता है मूल्य व्यक्तित्व की प्रमुख रुचि, मूल्य व्यक्तित्व की प्रमुख रुचियों को इंगित और इंगित करते हैं, यह कथन किसका है? बताइएगा। मूल्य व्यक्तित्व की प्रमुख रुचियों की ओर इंगित करते हैं, यह कथन किसका है? ऑलपोर्ट का, पर्सी का, फिर देखा है तुम्हारा ब्रूबेकर का, या फिर नन का। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या होगा? बिल्कुल, तो ये हो जाएगा अपना किसका? ऑलपोर्ट का हो जाएगा। किसका हो जाएगा? ऑलपोर्ट का हो जाएगा। इंगित मतलब क्या करना? इंगित करना, दिखाना, वो देखो उस साइड में इंगित है ना। तो यहां पर ऑल पोर्ट, पोर्ट मतलब क्या होते हैं? पोर्ट आप जानते हो ना, पोर्ट किसे कहते हैं? पोर्ट कहते हैं जहाज के लिए। क्या कहते हैं? पोर्ट मतलब बोट, ठीक है। पोर्ट, पोर्ट क्या होता है? जैसे जहाज उड़ते हैं ना, उसको कहते हैं पोर्ट। तो इंगित क्या करोगे भाई? बहुत देखो पोर्ट है, है ना, इंगित करोगे एक साइड में, बताओगे उसके लिए भाई वो देखो पोर्ट है। तो इस प्रकार से याद हो जाएगा कि हाँ मूल व्यक्तित्व की प्रमुख रुचियों को इंगित करता है। जहां इंगित की बात करेगा बस लगा देना ऑल पोर्ट, ठीक है, याद हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम वर्तमान में क्या रखा गया है? तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम वर्तमान में क्या है आपको बताना है। मानव विकास केंद्र, मानव संसाधन केंद्र, शिक्षा मंत्रालय या फिर उच्च शिक्षा मंत्रालय। तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा?
तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदल के क्या कर दिया है? शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है। क्या आप ये वर्तमान में भाई शिक्षा मंत्रालय हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, राष्ट्रीय एकता क्या है? एक भावना, एक प्रक्रिया, एक संगठन, एक कल्पना। तो राष्ट्रीय एकता जो है वो है क्या? तो ये क्या है? एक भावना है भाई, क्या है? एक भावना है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, किसका कथन है कि राष्ट्रीय एकता एक ऐसी समस्या है जिससे राष्ट्र के रूप के रूप में हमारे अस्तित्व का घनिष्ठ संबंध है? तो ये कथन किसका है आपको बताना है, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राधाकृष्णन या फिर डॉक्टर संपूर्णानंद का। राइट आंसर क्या होगा? दे रखा है किसका कथन है कि राष्ट्र एकता एक ऐसी समस्या है जिससे राष्ट्र के रूप में हमारे अस्तित्व का घनिष्ठ संबंध है। तो ये किसकी हो जाती है भाई? ये हो जाती है डॉक्टर राधाकृष्णन का। किसका? डॉक्टर राधाकृष्णन जी का हो जाता है। ठीक है, अब एकता की बात करें, देखो यहाँ पर एकता, एकता में कौन बांधेंगे भाई? एकता में कौन बांधेंगे? राधा और कृष्ण। कौन? राधा और कृष्ण कैसे बंधे हुए हैं भाई? एकता में बंधे हुए हैं ना, एकता में क्या है? बंधे हुए हैं। तो इस प्रकार से याद हो जाएगा। इनकी एकता अटूट है भाई, इनकी एकता क्या है? अटूट है, जो कभी टूटेगी नहीं है ना, जो कभी टूटेगी नहीं। तो इस प्रकार से लगा देना आराम से, एकता जहां मिले राधा कृष्ण ठोक देना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहा है बच्चों में राष्ट्रीय एकता के, यहां देखो पहले क्या हो रहा था, घनिष्ठ संबंध दर्शा रहा है, ये भी ध्यान रखना, एकता में घनिष्ठ संबंध। ठीक है, आगे देखो यहां रखा है तुम्हारा कि बच्चों में राष्ट्र एकता के संवर्धन संवर्धन में कौन सी संस्था सक्रिय भूमिका निर्वाह करती है, कर सकती है। ठीक है, तो वह कौन सी है? परिवार, विद्यालय, राज्य, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा हो जाएगा भाई? विद्यालय हो जाएगा। बिल्कुल सही बात है। विद्यालय में क्या आते हैं? बहुत सारे बच्चे आते हैं, अलग अलग मतलब कास्ट के आते हैं, जातियों के आते हैं, है ना, कह सकते हैं। और वहां पे क्या करते हैं फिर वो रहते हैं ना, बिल्कुल। तो ये क्या है, एक प्रकार से निर्वाह हो जाता है किसका? एकता का। तो ये तो बिल्कुल इजी था। आगे बढ़ते हैं, याद रखा है राष्ट्रीय एकता के लिए कौन सा तत्व बाधक है? तो राष्ट्रीय एकता के लिए कौन सा तत्व बाधक है आपको बताना है। एक राष्ट्रीयता, सांप्रदायिकता, साक्षरता, आर्थिक समानता। तो यहाँ पर राइट आंसर अपना क्या हो जाए? बिल्कुल सही, यहाँ पर हो जाएगा सांप्रदायिकता। अगर सांप्रदायिकता बनी रहेगी, जाति भेदभाव बने रहेंगे, तो भाई राष्ट्र एकता का बाधक हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर बात करता है एक राष्ट्र होगा तो बिल्कुल एकता बनी रहेगी, साक्षरता होगी, आप में शिक्षित होगे तो एकता बनी रहेगी, और आर्थिक समानता होगी, मतलब आपके पास पैसा मतलब बराबर है, है ना, किसी के पास कम ऊंचा है कोई बात नहीं आता, मगर आर्थिक समानता है, खाने पीने की दिक्कत नहीं है, तब भी क्या होगी, एकता बनी रहेगी। मगर सांप्रदायिकता होगी तो एकता नहीं बनेगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है राष्ट्रीय एकता का प्रमुख लक्षण क्या है? राष्ट्र एकता का प्रमुख लक्षण क्या है? राष्ट्र में आर्थिक समानता लाना, या रखा है समाज की कुरीतियों को दूर करना, ठीक है, आगे रखा है जाति प्रथा को हटाना, या फिर परस्पर विचारों में एकता उत्पन्न करना। तो राइट आंसर अपना क्या होगा भाई? बिल्कुल सही, परस्पर विचारों में राष्ट्र एकता उत्पन्न करना। उनके विचार अच्छे होंगे तो उनका यही इसका क्या हो जाएगा, प्रमुख लक्षण हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात रखा है, राष्ट्र एकता के लिए संपूर्णानंद समिति का गठन कब किया गया था? अब राष्ट्र एकता में कौन सी समिति थी, क्वेश्चन ये भी बन सकता है। तो कौन सी थी? संपूर्णानंद समिति की थी, ठीक है, राष्ट्र एकता के लिए। तो बात करते हैं इसका गठन कब हुआ था, उन्नीस सौ इकसठ, इकहत्तर, पिचासी या फिर साठ। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल संपूर्ण आनंद, क्या ले रहे हैं भाई, संपूर्ण आनंद ले रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ इकसठ हो जाएगा। क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ इकसठ हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा, ठीक है। संपूर्ण आनंद समिति का गठन कब हुआ था, उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था, ठीक है। छः एक, छः और एक, ठीक है। तो ट्रैक नहीं है इसकी, इसको आप याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राष्ट्र एकता की भावना के विकास में अधिक महत्वपूर्ण है। तो राष्ट्र राष्ट्र एकीकरण के राष्ट्र एकीकरण की भावना के विकास में अधिक महत्वपूर्ण कौन है, आपको बताना है। साक्षरता, शिक्षक, शिक्षण विधियां या फिर रखा है शिक्षा का पाठ्यक्रम। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा, बिल्कुल तो क्या हो जाएगा भाई, देखिए बात आएगा, राष्ट्र एकीकरण की भावना के विकास में अधिक महत्वपूर्ण कौन है, तो भाई शिक्षित होगा। शिक्षित भावनाएं कौन जगाएगा भाई, शिक्षक जगाएगा, शिक्षक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीयता व अंतरराष्ट्रीयता है, क्या है, विरोधी प्रत्यय, फिर समानांतर प्रत्यय, एक दूसरे के पूरक या फिर संबंधित नहीं। संबंधित नहीं, तो राष्ट्रीयता और अंतरराष्ट्रीयता एक दूसरे के क्या है भाई, पूरक हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राष्ट्र एकता में बाधक नहीं है, कौन बाधक नहीं है, जातिवाद, संप्रदायवाद या फिर प्रांतीयवाद, प्रांतीयतावाद, या हो जाएगा प्राकृतिकवाद। तो बताना है कौन सा बाधक नहीं है, कौन सा बाधक नहीं है। तो भाई प्रकृतिवाद जो है वो बाधक नहीं है, बाकी जातिवाद बिल्कुल हो जाएगा, प्रांतीयवाद बिल्कुल हो जाएगा, जो प्रांत में बटे हुए हैं उनमें भी जातिवाद एक मतलब एक दूसरे में क्या होती है, लड़ाई होती रहती है राज्यों में, ठीक है। वो उसे गा लेता है, वो उसे गलत गन बदगल बताता है, आपको देख ही रहे हो आजकल राजनीति। और जातिवाद तो देखते हो आप, और सांप्रदायिक क्या होते हैं, भेदभाव बहुत देखने को मिलते हैं ना, झगड़े वगैरह, यहाँ देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राष्ट्रीय एकता में बाधक नहीं है। अब राष्ट्रीय एकता में बाधक कौन सा नहीं है आपको बताना है, सांप्रदायिकता, जातिवाद, भ्रष्टाचार या फिर शिक्षा। तो कौन सा नहीं है भाई, बस एक ही हो जाता है अपना शिक्षा। क्या हो जाएगा भाई, अपनी शिक्षा यहाँ पर हो जाएगी जो बाधक नहीं होती है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, मानव संसाधन विकास के दो साधन बताइए। तो मानव संसाधन विकास के दो साधन कौन से हैं, एक है प्रौढ़ शिक्षा, एक है प्राथमिक शिक्षा। कौन है, एक है प्रौढ़ शिक्षा और एक हो जाती है प्राथमिक शिक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नया नाम बताना है।
एमएचआरडी का नया नाम क्या है भाई? शिक्षा मंत्रालय, अभी हमने देखा था ना, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अवकाश के लिए अपनाए गए दो प्रमुख कार्यक्रम बताइए। अवकाश के लिए अपनाए गए दो प्रमुख कार्यक्रम कौन से हैं? पहला होता है पाठ्य सहगामी, पाठ्य सहगामी क्रियाएं हो जाती हैं। दूसरा जाता है साहित्यिक एवं संगीत शिक्षा, साहित्य एवं संगीत सॉरी संगीत शिक्षा यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। प्रमुख दो कार्यक्रम की बात कर रहा है अवकाश के लिए अपनाए गए, जो अवकाश होता है ना उसमें जो कार्यक्रम किया जाता है उनकी बात कर रहा है। तो पहला होगा पाठ्य सहगामी क्रियाएं जो हो जाती हैं ना, एक प्रकार से अपने रिलेटेड हो जाती हैं पढ़ाई लिखाई से, वो समझ जाती हैं। और साहित्यिक और संगीत शिक्षा यहाँ पर दी जाती है कॉलेजों में, आपको पता ही है, ठीक है, अवकाश के थ्रू। नेक्स्ट बढ़ते हैं, हाँ तो स्टार्ट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को यहाँ पर देखिएगा, यहाँ देखा है अवकाश के लिए शिक्षा, अवकाश के लिए शिक्षा व्यवस्था करते समय किन दो विशेष बातों को ध्यान में रखना चाहिए? तो कौन सी हो जाती हैं? पहले अवकाश के लिए शिक्षा व्यवस्था करने के लिए करने करते समय किन दो विशेष बातों को ध्यान में रखना चाहिए? तो व्यक्तियों के देखा है तुम्हारा व्यक्तिक विभिन्नता के बारे में बात ध्यान रखना चाहिए, सामाजिक व सांस्कृतिक परंपराओं के बारे में ज्ञान हमें होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, संपूर्ण समिति, संपूर्णानंद समिति उन्नीस सौ इकसठ का संबंध किस विषय से है? तो हमने पढ़ा था किससे है, राष्ट्रीय एकता से हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राष्ट्रीय एकता के दो बाधक तत्व बताइए। राष्ट्रीय एकता के दो बाधक तत्व बताना है, कौन से हो जाते हैं? तो जातिवाद और भाषावाद दोनों हो जाते हैं, ठीक है, जातिवाद और भाषावाद दोनों हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, कौशल अधिग्रहण के दो लाभ बताइए। कौशल अधिग्रहण के दो लाभ बताना है, कौन कौन से? एक हो जाता है तुम्हारा धन का साधन, बिल्कुल हो जाएगा, और दो लाभ, धन का साधन हो जाता है, फिर नौकरी की अधिक संभावनाएं हो जाती हैं, दूसरों पर आश्रित ना होना हो जाता है। आपको पता है कौशल विकास योजना मोदी जी ने चलाई थी। कह रहा है सामाजिक एकजुटता के दो प्रमुख संबंध अवश्य दें, तो कौन से हो जाएंगे? सामाजिक एकजुटता के सामाजिक संबंध हो जाएगा, कार्य संबंध हो जाएंगे, ठीक है, दो यहाँ पर ये हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, याद रखा है यूनेस्को किस स्तर की संस्था है? यूनेस्को कैसी है? अंतर्राष्ट्रीय संस्था है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, याद रखा है आप संस्कृति, आप संस्कृति कैसे परिभाषित करेंगे? आप संस्कृति को कैसे परिभाषित करेंगे? तो देख सकते हैं इसकी परिभाषा, संस्कृत का अंग्रेजी रूपांतरण, ठीक है, संस्कृत का अंग्रेजी रूपांतरण, देखो संस्कृत की संस्कृत है, संस्कृत का अंग्रेजी रूपांतरण, हाँ रुके रुकिएगा थोड़ा सा, ठीक है, थोड़ा सा रुकिएगा, क्या करो।
स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं, ठीक है, रुकिएगा। बिल्कुल, तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी, ठीक है, बता ऊपर से आवाज़ आई थी, कोई बात नहीं। बात करते हैं, आप संस्कृति कैसे परिभाषित करेंगे? आपको जो संस्कृति करना है वो कैसे परिभाषित करेंगे आपको बताना है। संस्कृति एक अंग्रेजी रूपांतरण है। अंग्रेजी रूपांतरण क्या है यहाँ पर, यहाँ देखिएगा कल्चर। संस्कृति एक अंग्रेजी रूपांतरण है किसका? कल्चर है, जिसका अर्थ है परिस परिष्कृत रचना या फिर संस्कृत करना। क्या? सुसंस्कृत करना। क्या हो जाएगा? सुसंस्कृत करना। ये अटपटा है, इसमें आपसे कुछ नहीं पूछेगा, ठीक है, इसमें आपसे कुछ नहीं पूछेगा, इसको छोड़िएगा, ठीक है, एमसीक्यू में नहीं पूछेगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो समझ में नहीं आता है ना, इस प्रकार से क्वेश्चन एमसीक्यू में नहीं पूछते हैं, ठीक है। मगर जो ऊपर वाला था यहाँ पर कि यूनेस्को किस स्तर का हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय है, राष्ट्रीय है, इस प्रकार से क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है, इसमें कुछ नहीं बनेगा। संस्कृति संस्कृत कैसे परिभाषित करेंगे, तो बस कल्चर है, काम खत्म, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ देखा है शिक्षा का सबसे मुख्य अनौपचारिक अभिकरण है, तो कौन सा है आपको बताएं। शिक्षा का सबसे प्रमुख अनौपचारिक अभिकरण कौन सा हो जाएगा, इसको देखिएगा, तो भाई कौन सा हो जाएगा भाई? विद्यालय, परिवार, राज्य, इनमें से कोई नहीं। अनौपचारिक की बात कर रहा है, मतलब जहां पर कोई शिक्षा ना दी जाए तो वो कौन सा भी परिवार है। शिक्षा का सबसे मुख्य अनौपचारिक अभिकारक अभिकारक कौन है? वो अपना हो जाएगा परिवार। परिवार से क्या मिलती है? थोड़ी शिक्षा ज्ञात हो जाती है। बात करते हैं यह कथन किसका है? विद्यालय समाज का लघु रूप है। यह कथन किसका है? विद्यालय समाज का लघु रूप है। ओबाटे का, गांधी जी, टैगोर या फिर सुकरात का। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? यह कथन किसका है? विद्यालय समाज का लघु रूप है। लघु मतलब बड़ा, तो किसका हो जाएगा? ओ टाबे का हो जाएगा। किसका? ओ टाबे का हो जाएगा। ओ इतना बड़ा है ना, बिल्कुल याद रहेगा ना। विद्यालय समाज का लघु रूप है मतलब ओ टाबे, ओ इतना बड़ा है क्या, बिल्कुल सही याद हो जाएगा ना आराम से, तो ओ टाबे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बालक के समाजीकरण में सर्वप्रथम है। बालक के समाजीकरण में सर्वप्रथम क्या है? धार्मिक संस्थाएं, राजनीतिक संस्थाएं, घर व परिवार, विद्यालय। तो बताना बताना यहाँ पर कौन सा राइट हो जाएगा। बिल्कुल, तो बालक के समाजीकरण में सर्वप्रथम क्या है भाई? उसका घर और परिवार हो जाता है। क्या होता है? घर और परिवार हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बालक की प्रथम पाठशाला है। प्रथम पाठशाला कौन सी? विद्यालय, परिवार, पड़ोस या फिर हो जाता है क्रीड़ा स्थल। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, तो यहां पर भी क्या हो जाएगा? परिवार हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, किसने कहा कि विद्यालय समाज का लघु रूप है? किसने कहा कि विद्यालय समाज का लघु रूप है? रॉस ने, प्लेटो ने, बेकन ने या फिर ड्यूबी ने? तो यहां पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा?
तो किसने कहा कि विद्यालय समाज का लघु रूप है? तो ये कहा था किसने? ड्यूबी ने कहा था। किसने कहा था भाई? ड्यूबी ने कहा था, ठीक है, इसको याद कर लेना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि राज्य शिक्षा का किस प्रकार का साधन है? राज्य जो है वो शिक्षा का किस प्रकार का साधन है? औपचारिक, अनौपचारिक, निरौपचारिक, सामान्य। तो ये किस प्रकार का हो जाता है? तो ये होगा औपचारिक। कैसा हो जाएगा भाई? औपचारिक हो जाएगा, क्योंकि राज्य के अंदर रह रहे हो, है ना, उसमें शिक्षा ले रहे हो। जिस प्रकार से हमारा जो स्कूल होता है, विद्यालय होता है, वो भी औपचारिक होता है, उसी प्रकार से क्या होगा, राज्य भी एक औपचारिक प्रकार हो जाता है शिक्षा का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ रखा है शिक्षा पर राज्य का नियंत्रण एक बुराई है। किसने कहा शिक्षा पर राज्य का नियंत्रण एक बुराई है? किसने कहा था? विल्सन ने, रेमोंट ने, जी एल मिल ने या फिर जॉन ड्यूबी ने? तो राइट आंसर अपना भी यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा जे एस मिल ने। किसने कहा था भाई? जे एस मिल ने कहा था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब मिल, मिल मतलब राज, राज से शिक्षा कैसी मिलेगी भाई? अच्छी नहीं मिलेगी, राज के अंडर में होगी तो, है ना, यही तो कह रहा है। बिल्कुल, राज के अंडर में होगी तो मुख्यमंत्री खाएगा, राज्यपाल खाएगा, फिर उसके बाद जो नीचे विधायक वगैरह होंगे वो भी खाएंगे। तो इसलिए शिक्षा के अंडर मतलब जो शिक्षा है वो राज्य के नियंत्रण में नहीं होनी चाहिए, तो इसलिए किसमें? समवर्ती में है, राज्य और केंद्र दोनों के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, शिक्षा का प्रमुख अभिकारक है। शिक्षा का प्रमुख अभिकरण, सॉरी, शिक्षा का प्रमुख अभिकरण कौन सा है आपको बताना है। परिवार, विद्यालय, परिवार व विद्यालय दोनों, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर अपना क्या होगा भाई? शिक्षा का प्रमुख अभिकारक कौन है? परिवार और विद्यालय दोनों हो जाएंगे। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। शिक्षा का सक्रिय व औपचारिक साधन है। शिक्षा का सक्रिय व औपचारिक साधन कौन सा है? राज्य, रेडियो, परिवार, विद्यालय। तो कौन सा जाएगा भाई? विद्यालय हो जाएगा ना। सबसे सक्रिय की बात कर रहा है इसलिए कौन सा जाएगा? विद्यालय हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, परिवार किस प्रकार का साधन है? सक्रिय, निष्क्रिय, सभी सविधिक या फिर अविधिक। राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, सक्रिय हो जाएगा, है ना, औपचारिक और सक्रिय, सॉरी अनौपचारिक और सक्रिय हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, याद रखा है किसने कहा है कि शिक्षा के लिए घर सर्वश्रेष्ठ स्थान है और बालक का प्रथम विद्यालय है। बालक का प्रथम विद्यालय शिक्षा के लिए सर्वश्रेष्ठ स्थान है और बालक का प्रथम विद्यालय है। तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा? रस्क ने कहा है, रॉस ने कहा है, जॉन ड्यूबी ने या फिर पेस्टोलॉजी ने। तो राइट आंसर अपना क्या रहने वाला भाई? पेस्टोलॉजी ने कहा है। किसने कहा ये? पेस्टोलॉजी ने कहा है कि किसने कहा है कि शिक्षा के लिए घर सर्व सर्वश्रेष्ठ स्थान है। शिक्षा के लिए घर जो है वो सर्वश्रेष्ठ स्थान है और बालक का प्रथम विद्यालय है। बालक का प्रथम विद्यालय है और शिक्षा के लिए वैसे घर है। तो किसने कहा था? पेस्टेलॉजी ने कहा था। किसने? पेस्टेलॉजी ने कहा था। आगे बढ़ते हैं, देखा है विद्यालय बचपन का घर है, यह कथन किसका है?
मॉन्टेसरी, गांधी जी का, टेस्टो टेस्टोलॉजी का या फिर फ्रेवेल का। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? राइट आंसर यहाँ पर भाई क्या रहने वाला है? तो वह हो जाएगा गांधी जी ने कहा था। किसने कहा था? गांधी जी ने। विद्यालय बचपन का घर है, किसने कहा था? विद्यालय बचपन का घर है, ये कहा था गांधी जी ने। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट की बात करते हैं, यहाँ देखा है विद्यालय शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? ग्रीक, हिंदी, लैटिन, अंग्रेजी। तो विद्यालय स्कूल शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है आपको बताना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। किससे हुई है? ग्रीक भाषा से हुई है। किससे? ग्रीक भाषा से हुई है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो यहाँ पर डबल ओ मिलेगा तो यहाँ पर भी डबल ई मिल जाएगा, इस प्रकार से याद रखना, ठीक है। बात करते हैं स्कूल शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है आपको बताना है। स्कोला से, इसको से, तो स्कूल से, या फिर हो जाता है अपना स्कूल से। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या रहने वाला है? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? स्कोला हो जाएगा। क्या? स्कोला हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है परिवार शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? परिवार शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई? लैटिन भाषा से, ग्रीक से, हिंदी से, अंग्रेजी से। तो परिवार शब्द की जो उत्पत्ति है वो कहाँ से हुई है भाई? लैटिन भाषा से हुई है। कहाँ से? लैटिन भाषा से हुई है, याद कर लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है सामान्य अर्थ में समाज का अर्थ है। सामान्य अर्थ में समाज का अर्थ क्या होता है? व्यक्तियों का समूह, समाजों का समूह, व्यक्ति या फिर समाज। तो यहाँ पर राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर सामान्य अर्थ में समाज का अर्थ क्या होता है? वह होता है समाजों का समूह या फिर व्यक्तियों का समूह। तो बिल्कुल राइट भाई, व्यक्तियों का समूह होगा, समाजों का समूह थोड़ी हो जाएगा। फैमिली शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? फैमिलिया, फैमिली, फैमिली, फैमिलाई, ठीक है, फैमि फैमिलाई होगा, और आ, फामी या फिर फैमिलियन, फैमिलियन। तो यहाँ पर बताना है कौन सा हो जाएगा राइट, कौन सा हो जाएगा भाई राइट। तो बिल्कुल किससे हुई है फैमिली शब्द की उत्पत्ति? फैमिलिया से हुई है। किससे? फैमिलिया से हुई है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, राज्य शिक्षा का संबंध है। राज्य शिक्षा का संबंध किससे है? औपचारिक, अनौपचारिक या निरौपचारिक, इनमें से कोई नहीं। तो राज्य शिक्षा का संबंध किससे है? हमने इससे पहले देखा था कैसा ये औपचारिक हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, औपचारिक शिक्षा का कौन सा साधन है? स्कूल, परिवार, समाज या फिर इनमें से कोई नहीं। औपचारिक शिक्षा का साधन कौन सा है यहां पर आपको बताना है। तो कौन सा जाएगा भाई? स्कूल हो जाएगा। देखा है ना हमने, औपचारिक स्कूल क्योंकि उसके अंदर रहते हैं, औपचारिक राज्य क्योंकि उसके अंदर रह के शिक्षा लेते हैं। नेक्स्ट की बात करते हैं, मीडिया शब्द किस भाषा से संबंधित है? हिंदी, अंग्रेजी, लैटिन या फिर जर्मन। तो मीडिया शब्द किस भाषा से संबंधित हो जाता है ये आपको बताना। तो राइट आंसर होगा भाई लैटिन भाषा से। किससे? मीडिया किससे है भाई? लैटिन भाषा से संबंधित है, ठीक है। नेक्स्ट की बात करते हैं, नेक्स्ट को देखिएगा, रखा है जन जनसंचार माध्यम में सम्मिलित नहीं है। जनसंचार माध्यम में सम्मिलित कौन सा नहीं है? रेडियो, टीवी।
युवल दब या फिर पत्र पत्रिकाएं। तो कौन सा हो जाएगा यहाँ पर? बिल्कुल राइट, ठीक है। तो यहाँ पर सबको पता है भी कौन सा जाएगा, युवक दल बिल्कुल अलग है, रेडियो के द्वारा संचार होता है, टीवी के द्वारा, पत्रिकाओं द्वारा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, शिक्षा के औपचारिक अभिकरण के दो उदाहरण दीजिए। शिक्षा के औपचारिक अभिकरण के दो उदाहरण, देखो विद्यालय, पुस्तकालय, राज्य, कोई भी लिख सकते हो इनमें, ठीक है। नेक्स्ट की बात करते हैं शिक्षा के औपचारिक, शिक्षा के अनौपचारिक अभिकरण के दो उदाहरण दीजिए। अनौपचारिक की बात करें कौन, अनौपचारिक, तो अनौपचारिक कौन जाएगा? समाज हो गया, परिवार हो गया, और भी लिख सकते हो, ठीक है। आगे बात करते हैं, यहाँ रखा है निरौपचारिक अभि निरौपचारिक अभिकरक के दो उदाहरण कौन से। निरौपचारिक क्या होता है? जैसे अच्छा दूरदर्शन वगैरह कार्यक्रम, अनौपचारिक मतलब निरौपचारिक, निरौपचारिक निरौपचारिक अभिकरण कौन से होते हैं, ध्यान रखना। दूरदर्शन हो गया, शैक्षिक कार्यक्रम हो गए, आकाशवाणी हो गई, पत्रिकाएं हो गई, ठीक है। आगे देखते हैं, देखा है विद्यालय के दो कार्य बताइए। विद्यालय के दो कार्य कौन से होते हैं? राष्ट्र विकास में सहायता देना, सामाजिक भावनाओं का विकास करना, बिल्कुल सही है। आगे बात करते हैं, बालक की शिक्षा जन्म से ही प्रारंभ होती है और उसकी उप, उपयुक्ति परिचायिका माँ ही है, यह कथन किसका है? रूसो का था ना, माँ रूठ जाती है तो रूसो का हो जाएगा, देखा था हमने। देखें औपचारिक शिक्षा के दो साधन बताइए। औपचारिक शिक्षा के दो दो साधन बताने हैं। औपचारिक कौन सा होता है? परिवार होता है, पुस्तकालय है, स्कूल है, अपना राज्य है। नेक्स्ट की बात करते हैं, अनौपचारिक शिक्षा के दो दो अभिकार बताइए। अनौपचारिक कौन से हो जाएंगे? परिवार है, समाज है, ठीक है। आगे देखते हैं, देखा है निरौपचारिक शिक्षा के दो उदाहरण आपको बताना है। निरौपचारिक कौन से होंगे? दूरदर्शन, समाचार पत्र, पत्रिकाएं, ठीक है, ये हो जाती हैं सारी की सारी। आगे बढ़ते हैं, देखा है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय I N sorry I G N O U शिक्षा के कौन से अभिकरण के अंतर्गत है? तो ये किसके अंतर्गत आएगा? मतलब इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की बात यहां पर कर रहा है, तो किसके अंतर्गत आएगा? तो ये आएगा निरौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत। ये वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको याद करना। किसके अंतर्गत आएगा? निरौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, IGNOU की स्थापना कब हुई थी? इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो वह हुई थी कब? उन्नीस सौ नवासी में हुई थी। कब हुई थी भाई? उन्नीस सौ नवासी। ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, इनकी डेट आपको याद करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, यहां रखा है कि संविधान के किस अनुच्छेद में संघ शासित राज्यों सॉरी संघ शासित क्षेत्रों में शिक्षा व प्रशासन के विषय में कहा गया है। तो किसमें कहा गया है ये आपको बताना है। तो ये कहा गया किसमें? दो सौ उनतालीस में, पंद्रह में, तीन सौ पंद्रह में, या फिर हो जाता है अपना सॉरी तीन सौ पचास में, या फिर तीन सौ सैंतीस में। तो संविधान के किस अनुच्छेद में संघ शासित क्षेत्रों में शिक्षा और प्रशासन के विषय में कहा गया है? तो ये कहा गया है दो सौ उनतालीस में। किसमें? दो सौ उनतालीस में। कैसे बात करेंगे? उनतालीस मतलब ताली की बात कर रहा है भाई, ताली बजाओ भाई, ताली, उनताली मतलब ताली। ताली कब बजाएंगे? जब भी आप शिक्षित हो गए, बिल्कुल सही, तो याद रहेगा, बिल्कुल सही। आगे बढ़ते हैं, शिक्षा को समवर्ती सूची में।
संविधान के किस अनुच्छेद के संशोधन के द्वारा लाया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चालीसवां संशोधन, बयालीसवां संशोधन, चवालीसवां संशोधन या फिर छिहत्तरवां संशोधन, सॉरी सैंतालीसवां संशोधन। तो कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल राइट। शिक्षा को समवर्ती सूची में, शिक्षा को समवर्ती सूची में किसके द्वारा लाया गया है यहां पर आपको बताना है, तो कौन सा राइट हो जाएगा? तो शिक्षा को समवर्ती सूची में संविधान के किस अनुच्छेद के संशोधन द्वारा लाया गया है, तो वह हो जाता है बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया है। आगे बढ़ते हैं, भारतीय संविधान के आ, प्रवर्तन की तारीख है। भारतीय संविधान के प्रवर्तन की तारीख क्या थी आपको बताना है। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, छब्बीस दिसंबर उन्नीस सौ उनचास, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान लागू किया गया था, प्रवर्तन हुआ था। बन के कब तैयार हुआ था? छब्बीस सॉरी चौबीस, हाँ, छब्बीस दिसंबर हुआ था ना, हाँ छब्बीस दिसंबर, छब्बीस दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को तैयार हुआ था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, भारतीय संविधान में अनुच्छेदों की संख्या कितनी है? तो भारतीय संविधान में अनुच्छेदों की संख्या बताना है, 400, 390, 395 या फिर 398। तो कितनी है भाई? तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं, इनसे बढ़ेंगे नहीं, इन्हीं में क्या लग जाते हैं, भाग जुड़ जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। संविधान निर्माण के लिए गठित प्रारूप समिति का अध्यक्ष चुना गया था। संविधान निर्माण के लिए गठित प्रारूप समिति के अध्यक्ष का चुनाव किया गया था। कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू को, सरदार पटेल को, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को या फिर कृष्ण स्वामी अयंगर को। तो कौन जाते हैं प्रारूप समिति के अध्यक्ष जो जाते हैं वो जाते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। देखा है कि भारत की संविधान सभा ने संविधान को किस सन में स्वीकार किया? भारत की संविधान सभा ने संविधान को किस सम, किस सन में स्वीकार किया था? उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ पचास। राइट आंसर भी अपना क्या हो जाएगा? राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा भाई? बिल्कुल सही भाई, उन्नीस सौ उनचास में स्वीकार किया गया था। कब? उन्नीस सौ उनचास में स्वीकार किया गया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मानवाधिकार दिवस प्रति वर्ष मनाया जाता है पंद्रह दिसंबर, पांच दिसंबर, सोलह दिसंबर या फिर दस दिसंबर। तो मानव अधिकार दिवस मनाते हैं दस दिसंबर को। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, शिक्षा को संविधान की समवर्ती सूची में कब रखा गया था? तो हमने देखा था कब? बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। ठीक है, और समवर्ती सूची में विषय कितने हैं? तो भाई सैंतालीस विषय कितने? सैंतालीस विषय हो जाते हैं। बात करते हैं कि भारतीय संविधान लागू हुआ, भारतीय संविधान लागू कब हुआ था? तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ था। कब हुआ था भाई? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को क्या हुआ था? लागू हुआ था। तो राइट आंसर कहाँ है? ऑप्शन नंबर हो जाता है आ में। आगे बढ़ते हैं, राज्य का संवैधानिक अध्यक्ष होता है। राज्य का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? राज्यपाल, शिक्षा मंत्री, मुख्यमंत्री, इनमें से कोई नहीं। तो भाई कौन हो जाएगा भाई? राज्यपाल हो जाता है संवैधानिक अध्यक्ष। संवैधानिक अध्यक्ष कौन होगा? राज्यपाल होगा। आगे बढ़ते हैं कि व्यक्तियों का अधिकार, व्यक्तियों का अधिकार क्या है? ईश्वर द्वारा दिए जाए दिए गए हैं, समाज द्वारा दिए गए हैं, जन्म से प्राप्त हो जाते हैं, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर क्या होगा भाई? समाज द्वारा दिए गए हैं। आपको पता है संविधान किसके किसने बनाया है? समाज ने बनाया है। तो व्यक्तियों का अधिकार क्या है? समाज द्वारा दिए गए हैं व्यक्तियों को अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वर्तमान भारतीय संविधान में कुल कितने मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख है? आठ, दस, ग्यारह या फिर इकसठ। तो वर्तमान भारतीय वर्तमान भारतीय संविधान में कुल कितने मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख हो जाता है? तो भाई ग्यारह मौलिक कर्तव्य, सॉरी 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 ग्यारह मौलिक कर्तव्य यहाँ पर हो जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमने क्या देख लिया भाई? यूनिट कहाँ तक देख लिया? यूनिट हमने चेक कर लिया कहाँ तक? फोर तक। अब उसके बाद नेक्स्ट पार्ट में मिलेगा आपके लिए यूनिट कितने तक? यूनिट मिलने वाला है फाइव से लेकर एट तक। ठीक है, तो नेक्स्ट पार्ट जरूर देखेगा, फर्स्ट पार्ट बहुत ही ध्यान से देखेगा, सारे के सारे मैंने ट्रिक के अनुसार याद कराए आपके लिए, जो कि आपको एग्जाम में याद रहें। अगर आप इसे दो से तीन बार वीडियो को देख लेते हो तो एक भी क्वेश्चन आपका यहाँ से बाहर नहीं जाएगा। और जिस किसी को चाहिए भाई पीडीएफ, जिस किसी को क्या चाहिए भाई पीडीएफ चाहिए, डिस्क्रिप्शन में रखा है लिंक, वहां पर जाके देख सकते हो, वहां पर डाउनलोड कर सकते हो, या आप W W W paper hacker dot in पर भी, भी आप जाके देख सकते हो। और लेटेस्ट जॉब भी वहां पर आपको मिल जाती है। ठीक है, लेटेस्ट जॉब पोस्ट पूरी पूरी साइट दे रखी है आपको, जॉब वहां पर मिलेंगी, नोट्स भी मिलेंगे। ठीक है, और इंपॉर्टेंट नोटिस भी आपकी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड आपके क्वेश्चन यहाँ पर सारे के सारे देखे हैं। बस साइट एक बार खोल के देखिएगा। ठीक है, साइट एक बार खोल के जरूर देखिएगा, आपको हर चीज़ वहां मिलने वाली है, ऑफलाइन ऑनलाइन सारे के सारे, मतलब जो आपके जॉबें होती हैं ऑनलाइन ऑफलाइन सारी की सारी वहाँ देखने को मिलेंगी। ठीक है, जिस प्रकार से सरकारी साइट जो होती है ना, उससे भी बेहतर प्रकार से आपको यहाँ पर बनाई गई है और हर चीज़ वहाँ पर मिलने वाली है। जल्दी कंटेंट सारा की सारा डालने वाले हैं। ठीक है, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे क्योंकि समय लगेगा सर्च करने में, लिंक ढूंढने में। ठीक है, तो फ्रेंड्स लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और साइट को विजिट करना। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।